सब्सक्राइब कीजिए Unique Engineering Tips चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Hi guys, how are you? Welcome back to my YouTube channel Unique Engineering Tips.
Hi guys, how are you? It's me Navaid here again. Welcome back to my YouTube channel Unique Engineering Tips. So इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं जो मैंने आपको आपसे प्रॉमिस किया है कि हर सब्जेक्ट के कंप्लीटेशन पे I will provide you 30% syllabus from examination point of view से। तो आज हमारा जो Irrigation का सिलेबस है वो भी कंप्लीट हो गया। तो इस लेक्चर में आपको मैं जो 30% सिलेबस मैंने आपको Irrigation का प्रोवाइड करना था वो आपको मैं इसमें प्रोवाइड कर दूंगा। So let's start the video. तो फर्स्ट इसमें जो पॉइंट आता है, फर्स्ट तो बेसिक मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लिखा हुआ कि Irrigation इंजीनियरिंग हम किससे कहते हैं। It the branch of civil engineering science which generally tells us about providing water artificially to the crops, तो उसको हम Irrigation कहते हैं। इसमें फर्स्ट पॉइंट ये है कि जो वाटर फ्रॉम सतलुज रिवर है is conveyed to the Thar desert of Rajasthan through Indira Gandhi canal. ये हमने फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट हमने इसमें किया था कि नर्मदा रिवर से पानी जो है कहाँ लिया जाता है, Saurashtra Gujarat through Narmada main canal से लिया जाता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो इसमें आता है पॉइंट नंबर थर्ड, ये इंपॉर्टेंट है, वाराबंदी सिस्टम। ये हमने जो पिछले लेक्चर्स है उसमें हमने डिस्कस नहीं किया, ये पॉइंट यहाँ पे नया है। वाराबंदी सिस्टम का मतलब होता है कि जो भी शेड्यूल फार्मर्स जो हैं वो एक शेड्यूल सेट करते हैं कि इस, इस टाइम में जो है एक फार्मर को पानी मिलेगा, इस टाइम में इस फार्मर को पानी मिलेगा। या तो गवर्नमेंट सेट करता है या फिर फार्मर्स खुद सेट करते हैं अकॉर्डिंग टू देयर लैंड। जितनी जिसकी ज़्यादा लैंड होगी उसको उतना जो है ड्यूरेशन दिया जाएगा उसको इरिगेट करने के लिए, और जितना जिसकी जितनी जिसकी कम लैंड होगी उसको उतना कम टाइम मिलेगा इरिगेट करने के लिए। तो that system is known as warabandi system. Simply हम कह सकते हैं कि सिस्टमेटिक अरेंजमेंट से पानी को प्रोवाइड करना फार्मर्स को, that is known as warabandi system. फिर उसके बाद जो है ये हिस्ट्री ऑफ डेवलपमेंट जो हमने Irrigation डेवलपमेंट ऑफ इंडिया जो है कैसे कैसे हुआ, टेंथ एंड थर्टीन सेंचुरी में जो है वेरियस जो है Irrigation वर्क स्टार्ट किए गए थे तमिलनाडु आंध्र प्रदेश में। वीरा नारायण टैंक, अनंत राजा सागर, ये हमने फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। वेस्टर्न यमुना कैनाल किसने कंस्ट्रक्ट करी थी, फिरोज शाह तुगलक ने 1355 से लेकर 156 के बीच में किया था, इसको कंस्ट्रक्ट किया था। फिर सैम कैनाल को अकबर ने रेनोवेट किया था। तो ये हमने पीछे सारे डिस्कस किए। यहाँ पे सिर्फ आपको मैं पॉइंट्स बताऊंगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद ब्रिटिश रूल में जो इंडिया में डेवलपमेंट हुई वो भी हमने पीछे लेक्चर्स में डिस्कस किया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Next, at the time of independence India के पास नेट इरिगेटेड एरिया कितना था? Net irrigated area of India was 28.2 million hectares. After जो है इंडिपेंडेंस 19.4 ही बचा। फिर उसमें जो इंप्रूवमेंट होती गई वो कितनी कितनी होती गई लेक्चर्स में डिटेल में डिस्कस किया है। फिर उसके बाद कुछ मेजर Irrigation प्रोजेक्ट जो हमने डिस्कस किए थे इसमें कि जिनका एरिया जो है ग्रेटर देन 100 स्क्वायर किलोमीटर है उनको हम मेजर Irrigation प्रोजेक्ट्स कहते थे। फिर जिनका एरिया 100 से लेस देन और 20 किलोमीटर से ज़्यादा होता था, 20 स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा होता था, उनको हम मीडियम में कंसिडर करते थे, और जिनका एरिया लेस देन 20 स्क्वायर किलोमीटर होता था उनको हम माइनर में कंसिडर करते थे। तो ये हमने डिटेल में डिस्कस किया था। नेक्स्ट जो क्रॉस ड्रेनेज वर्क्स थे ये हमने डिस्कस किए थे, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक्वाडक्ट क्या होता है, साइफन एक्वाडक्ट क्या होता है, सुपर पासेज वगैरह क्या होता है, कैनाल साइफन वगैरह क्या होता है, we had discuss these points in detail. तो उसके बाद लेवल क्रॉसिंग, जब दोनों जो है नेचुरल स्ट्रीम और कैनाल जो है सेम लेवल पे मीट करेंगे आपस में, that is known as level crossing. फिर उसके बाद जो है नेक्स्ट पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट है ये भी, India is divided into 6 river basin for the assessment of available water resources, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें।
उसके बाद जो है टोटल कल्टीवेबल एरिया कितना है हमारे पास अभी इंडिया में, 142 million hectares, out of which 57 million hectare जो है इरिगेटेड है और 85 मिलियन हेक्टेयर जो है रेन रेन फीड है, जिसमें हमें Irrigation की जरूरत नहीं पड़ती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट ट्वेल्थ, एरिड रीजन हम किसको कहते हैं, जिसमें Irrigation की जरूरत होती है, और सेमी एरिड रीजन को हम किससे कहते हैं, which doesn't require any irrigation, जिसको Irrigation की जरूरत नहीं होगी। उसके बाद इंपॉर्टेंट टर्म्स, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये हमने डिटेल में डिस्कस की है। Crop period, base period, delta, duty वगैरह, ये हमने सारा डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो focus on this points very cleanly. Next paleo irrigation, वही टर्म जो मैंने सारी हमने ये डिटेल में डिस्कस की। कोर वाटरिंग किसको कहते हैं, जो मैक्सिमम वाटरिंग होती है उसी को हम कोर वाटरिंग कहते हैं, और कोर पीरियड हम उसको कहते हैं जिस पीरियड में maximum amount of water crop को रिक्वायर्ड होगा। कोर वाटरिंग राइस के लिए कितनी होती है, डेप्थ में भी हमने मेजर की है, कोर पीरियड भी हमने क्रॉप के लिए डिस्कस किया था। टाइम फैक्टर क्या होता है, ऑप्टिमम वाटर डेप्थ क्या होती है, जिसमें जिस जिस डेप्थ में हमारे पास यील्ड मैक्सिमम होगी। क्रॉप सीजन, ये सारे हमने डिटेल में किए हैं। This are also important from examination point of view से। नेक्स्ट, ये भी इंपॉर्टेंट में है, ये टेबल में हमने डिस्कस किया था कि कितनी परसेंटेज ऑफ क्ले होगी, तो उस टाइप के लिए कौन सी टाइप ऑफ क्रॉप जो है सूटेबल है। जनरली इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि किसी भी सॉइल में अगर टू परसेंटेज ऑफ क्ले अगर उसमें लेस देन टू परसेंट होगी तो वो अनसूटेबल है फॉर क्रॉपिंग के लिए, मतलब हम उसके उसमें जो है कोई भी क्रॉप को ग्रो नहीं करवा सकते हैं। ये नोट मैंने यहाँ पे लिखा भी है, soil having less than two percent के लिए not suitable for crop growth. उसके बाद सैंडी सॉइल में डेप्थ ऑफ वाटर जो है कितनी रिक्वायर्ड होती है, मतलब मैक्सिमम डेप्थ ऑफ वाटर अगर हम देखेंगे क्रॉप्स को ग्रो करवाने के लिए 1.5 से लेकर 1.85 सेंटीमीटर, क्ले ही सॉइल में 5 से लेकर 7.5 सेंटीमीटर में। ट्रांजिस्ट, ट्रांसमिशन, कन्वीनियंस लॉसेज, ये सारे ये कब होते हैं, this losses occurs during conveyance, that is evaporation losses, leakage losses वगैरह एटसेट्रा। ये सारे कन्वीनियंस लॉसेज में ही आते हैं कि जब हम पानी को कन्वे करते हैं from one place to another place, उनको हम ट्रांजिस्ट लॉसेस लॉसेज कहते हैं, ट्रांसमिशन लॉसेज कहते हैं या कन्वीनियंस लॉसेज कहते हैं। एवरेज डेप्थ ऑफ वाटरिंग, ये इंपॉर्टेंट है, ये भी हमने मैंने को ये डिटेल टेबल में बताया था। शुगर कैन के लिए सबसे ज़्यादा पानी चाहिए हमें 165 centimetre, rice 125 centimetre, potato 75 centimetre, tobacco वगैरह, मेज, वीट, ये सारा हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ। This points are also important from examination point of view. Next इसमें आता है, ये इंपॉर्टेंट रिलेशन है ड्यूटी डेल्टा बेस पीरियड, इसमें हमने न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व किए हैं। तो उसके बाद इंटेंसिटी ऑफ Irrigation, इसमें मैंने आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करवाए थे। इरिगेबल एरिया क्या होता है ये भी हमने देखा है। Methods of measurement of irrigation most important, इसके लिए हमारे पास जनरली चार तीन मेथड्स आते हैं, वॉल्यूमेट्रिक मेजर, वेलोसिटी या एरिया मेथड या इंस्ट्रूमेंट मेथड। उसके बाद जो है वाटर रिक्वायरमेंट ऑफ क्रॉप्स किसके लिए कितनी होती है ये भी हमने डिटेल में डिस्कस किया था। राइस के लिए स्टैंडिंग वाटर चाहिए, मेज़ के लिए हमें फोर से फाइव वाटरिंग चाहिए, वीट के लिए थ्री से फोर वाटरिंग चाहिए, शुगर कैन के लिए क्या क्या चाहिए। उसके बाद इंटरफ्लो क्या होता है, एक टर्म है। इंटरफ्लो का मतलब होता है flow of run off through the soil towards stream, that is known as interflow. ये शायद टर्म डिस्कस नहीं की थी, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि flow of run off run off water through the soil towards stream की मतलब देखो जब प्रेसिपिटेशन होती है तो कुछ पानी जो है इसमें इन्फिल्ट्रेट हो जाता है, तो जो इन्फिल्ट्रेटेड वाटर टुवर्ड्स स्ट्रीम की तरफ जाता है that is known as interflow. और जो फ्लो ऑफ वाटर जो है, मतलब जो अमाउंट ऑफ वाटर जो है इन्फिल्ट्रेट होके फिर नीचे परकुलेट होके नीचे ग्राउंड वाटर में चला जाता है, उसको हम ग्राउंड वाटर कहते हैं। रेनफॉल गाजेस ये भी हमने डिटेल में डिस्कस किए थे, non recording type, recording type, इसमें साइमन रेन गाज आता है, आईएमडी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आता है, रेन गाज आता है, इंटरनल डायमीटर क्या होता है इसका, कंक्रीट या मैसनरी बेस कितना चाहिए इसके लिए, तो ये सारा हमने डिटेल में डिस्कस किया था। कितना मैक्सिमम जो है 12.5 सेंटीमीटर ये है मेजर कर सकता है अमाउंट ऑफ रेनफॉल, इससे ज़्यादा ये मेजर नहीं कर सकता है। उसके बाद जो है आईएमडी रेन गाज ये भी हमने डिटेल में डिस्कस किया था। इसमें साइजेस वगैरह क्या होता है, टॉप एरिया कितना होता है, 100 से लेकर 200 square centimetre. We had discussed all these things in detail. So यहाँ पे मैं आपको सिर्फ इनका बता रहा हूँ कि किस पॉइंट पे अपने ज़्यादा फोकस देना है। रिकॉर्डिंग टाइप रेन गाज में हमारे पास तीन आते थे, weighing bucket type, tipping bucket type या फ्लो टाइप रेन गाज। इसमें इंपॉर्टेंट ये था कि फ्लो टाइप रेन गाज को हम साइफन टाइप रेन गाज भी कहते हैं। नेक्स्ट इसमें आ जाता है methods of estimating average rainfall. Arithmetic mean method था, थाइसन पॉलीगन मेथड था या आइसोहाइटल मेथड था। तो ये भी important examination point of view से। कंप्यूटेशन ऑफ रन ऑफ ये भी हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। एम्पिरिकल फार्मूला आता था, फिर उसके बाद आता था यूनिट हाइड्रोग्राफ आता था, रन ऑफ कोफिशिएंट था, बार्लोज टेबल था, डब्ल्यू एल स्ट्रांज टेबल था, इंग्लिश फार्मूला वगैरह जो है, N Khosla formula from rainfall records using hydro unit hydrograph, ये सारा हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ था। इन पॉइंट्स पे भी आप अच्छा फोकस देना क्योंकि इस इधर से भी क्वेश्चन आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। फिर यूनिट हाइड्रोग्राफ को भी हमने डिटेल में देखा है। यूनिट हाइड्रोग्राफ का मतलब होता है कि representing one centimetre of run off from a unit duration. इसके लिए हमने ये फॉर्मूला भी पढ़ा था कि डायरेक्ट रन ऑफ हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, zero point three six summation of O into T upon A. इसके बाद जो है इट्स एक्यूरेसीज, हाँ ये हमने देखा था। इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट देखा था कि यूनिट हाइड्रोग्राफ की एक्यूरेसी जो है प्लस माइनस टेन परसेंट थी और इसको इसको हम तब यूज़ कर सकते थे जब हमारे पास एरिया जो है टू स्क्वायर किलोमीटर से लेकर फाइव थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर के बीच में होता। टू स्क्वायर किलोमीटर से कम या फाइव थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा होता तो अब हम यूनिट हाइड्रोग्राफ को रन ऑफ कंप्यूट करने के लिए यूज़ नहीं कर सकते थे। सबमर्सिबल पंप्स का डायमीटर जो है कहाँ से लेकर कहाँ तक वैरी करता है, नाइन्टी से लेकर two fifty four M M तक। लेंथ इनकी वन मीटर से लेकर एट पॉइंट सेवन मीटर तक होती है और इसमें जो पावर रिक्वायर्ड होती है इनको रन करने के लिए सेवन पॉइंट फाइव किलो वाट से लेकर फाइव सिक्सटी किलो वाट तक। So next point number twenty nine हमारे पास जाता है मेथड्स ऑफ Irrigation. मेथड्स हमारे पास जनरली चार टाइप के मेथड्स आते हैं। फ्लो Irrigation आता है, स्प्रिंकल Irrigation आता है, ड्रिप Irrigation और लिफ्ट Irrigation. फिर लिफ्ट Irrigation फर्दर क्लासिफाइड है टू कैटेगरीज में, वेल Irrigation और ट्यूबवेल Irrigation. तो इसमें जो इंपॉर्टेंट है फ्लो Irrigation को हम सरफेस Irrigation भी कहते हैं या कैनाल Irrigation भी कहते हैं। इसमें फर्दर दो कैटेगरीज है, नॉन पेरिनियल और पेरिनियल। तो ये डिटेल में आप अभी इनको जो मेन पॉइंट्स है वो मैंने यहाँ पे डिस्कस कर लिए, तो आप देख सकते हो यहाँ से। उसके बाद स्प्रिंकल Irrigation को हम ओवरहेड Irrigation भी कहते हैं। इसमें इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा ये है कि it uses only 65% of water used in flow irrigation, कि जितना amount of water flow irrigation में यूज होता है उसका सिर्फ 65% जो है स्प्रिंकल Irrigation में यूज होता है। बाकी आप यहाँ ये देख सकते हो लेटरल पाइप्स के लिए लेंथ कितनी चाहिए हमें, सिक्स मीटर चाहिए, डायमीटर इनका अप टू फिफ्टी एम एम चाहिए। डाय जो हमारे पास मेन पाइप्स हैं उनको हम फिफ्टी से लेकर seventy five centimetre below the ground level रखते हैं। इनके लिए डायमीटर हमें चाहिए फाइव से लेकर फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो आप यहाँ पे सब कुछ जो है देख सकते हो यहाँ से। उसके बाद next drip irrigation. Drip irrigation को हम ट्रिकल Irrigation भी कहते हैं। ये फर्स्टली सबसे पहले इसराइल में यूज हुआ था। इंडिया में अगर हम देखेंगे it is used in Gujarat, Maharashtra, Kerala, Karnataka वगैरह इसमें यूज किया जाता है।
इसमें जो ओवरहेड टैंक है उसका साइज कितना होता है, थ्री इंटू थ्री और up to a head of five से लेकर सेवन मीटर तक इसमें हेड क्रिएट हो सकता है। पाइप नेटवर्क जो है उसका डायमीटर कहाँ से लेकर कहाँ तक वेरी करता है। जो इसमें जो जनरली पीवीसी की पाइप्स हम यूज़ करते हैं, पॉलीविनाइल क्लोराइड टेन एम एम से लेकर ट्वेंटी एम एम तक उनका डायमीटर यूज़ करता है। इमीटर्स मतलब जिनके जरिए हम आगे ड्रिप Irrigation करते हैं, उनका जो, उनकी जो डिस्चार्ज कैरिंग कैपेसिटी है वन से लेकर टेन लीटर पर आवर, ये important examination point of view से। और it it uses only twenty से लेकर thirty percent of water use in flow irrigation. तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो देखो अब कितना पानी इससे सेव हो सकता है, ट्वेंटी से लेकर थर्टी परसेंट ये मेथड यूज़ करता है। तो लास्ट में जाता है हमारे पास लिफ्ट Irrigation. लिफ्ट Irrigation में हम हमारे पास जाते हैं दो, ट्यूबवेल Irrigation और वेल Irrigation. ये हमने डिटेल में अभी पीछे जो लास्ट दो लेक्चर्स मैंने अपलोड की वो सारे इनमें हमने इसके बारे में डिटेल से पढ़ा हुआ है, तो आप वहाँ से देख सकते हो। यहाँ पे भी इन, इस पॉइंट पे भी अच्छे से फोकस रखना। तो नेक्स्ट नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास वाटर शेड कनाल है, जिसको हम रिज कनाल कहते हैं। ये हमने कनाल वाले चैप्टर में डिटेल से पढ़ा था। फिर कंटूर कैनाल क्या होता है इसको भी अच्छे से देख लेना। Side channel canal, side slope canal क्या होता है, तो इनको डिटेल में पढ़ा हुआ ये, तो आप वहाँ पर इसको देख सकते हो। कैचमेंट एरिया क्या होता है ये भी आपको पता है। वाटर शेड कैनाल, वाटर शेड हम किसको कहते हैं, एक टोपोग्राफिकल बाउंड्री होती है डिवाइडिंग टू एडजेसेंट कैचमेंट। तो ये एक ऐसी टोपोग्राफिकल बाउंड्री होती है जो दो एडजेसेंट कैचमेंट को डिवाइड करती है, उसको हम कहते हैं वाटर शेड। सिस्टर्न, ये हमने <clears throat> जो है डैम वाले यूनिट में भी और ये जो हमारे पास कैनाल हेडवर्क्स एंड रेगुलेटर उस वाले में भी पड़ा हुआ है। तो कोई भी कंटेनर जो वाटर को स्टोर करने के लिए हम यूज़ करते हैं उसको हम सिस्टर्न कहते हैं। बक्स कलवर्ट, एक्वाडक्ट, एक्वाडक्ट क्या होता है ये सारे हमने डिटेल में पढ़े हुए हैं। बक्स कलवर्ट, एक्वाडक्ट क्या होता है, मैसनरी आर्क एक्वाडक्ट कौन सा कब यूज़ होता है, हमने सारा लेक्चर में डिटेल से डिस्कस किया हुआ। तो यहाँ पे आपको सिर्फ मैं इन पॉइंट्स पे आपको फोकस करवा रहा हूँ, तो इन पॉइंट्स पे अच्छे से फोकस रखना। Irrigation कैनाल एक्वाडक्ट क्या था, लेवल क्रॉसिंग वगैरह क्या होता था, जब दोनों जो है सेम लेवल पे मीट करते थे, natural drain as well as artificial drain, तब उनको हम लेवल क्रॉसिंग कहते हैं। उसके बाद जो है कैनाल हेडवर्क रेगुलेटर, इसमें इंपॉर्टेंट ये था कि स्ट्रक्चर जो है वो किस हम कहाँ बनाते थे, across canal to regulate the supply of water. इसमें पाइप्स जो है कहाँ से लेकर कहाँ तक इंस्टॉल्ड हम करते हैं, सिक्स सिक्स से लेकर एट मीटर इंटरवल्स पे हम पाइप्स इंस्टॉल करते हैं। डिस्चार्ज निकालने का फॉर्मूला क्या है ये सारा हमने डिटेल में देखा हुआ है। इसका angle of inclination with natural drain कितना होना चाहिए, नाइन्टी से लेकर हंड्रेड टेन डिग्री के बीच में, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें क्रॉस रेगुलेटर क्या होता है ये हमने सारा डिटेल में पढ़ा था। सो नेक्स्ट इसमें आ जाता है रिवर ट्रेनिंग वर्क्स, ये इंपॉर्टेंट है, ये हमने इसके लिए भी मैंने सेपरेट वीडियो अपलोड की थी। इसमें river training patterns, normal pattern, meander pattern, ये हमने सा, सारा डिटेल से पढ़ा हुआ। कितने type of river training works होते थे हमारे पास, इम्पैक्टमेंट या डाइक्स या लीव्स। फिर इसमें दो टाइप्स होती थी, मार्जिनल इम्पैक्टमेंट और रिटायरिंग इम्पैक्टमेंट। कौन कब यूज़ करते हैं ये भी हमने सारा डिटेल में डिस्कस किया था। गाइड बैंक्स होते थे इसमें, सारा हमने डिटेल में डिस्कस किया था। उसके बाद इसमें आता था रिवर बैंक रिवीटमेंट, जो भी हम स्टोन पिचिंग वगैरह करते थे बैंक्स को इरोजन वगैरह से बचाने के लिए, उसको हम रिवर बैंक रिवीटमेंट कहते थे। कट ऑफ्स क्या होता था ये भी हमने देखा था, रिवर की लेंथ को रिड्यूस करने के लिए शॉर्ट कट कर देना रिवर की लेंथ को, that was that are known as cut offs. इनका टाइम ड्यूरेशन कितना होता था ये हमने मतलब छः से लेकर पाँच से दस साल भी लगते थे उनको जो है एक फुल फ्लेज कटअप बनने में, छः महीने भी लग सकते थे, एक साल भी लग सकते थे, ये हमने डिटेल में डिस्कस किया था। वाटर लॉगिंग, वाटर लॉगिंग भी हमने डिटेल में डिस्कस किया था। कैपिलरी फ्रिंज इसमें इंपॉर्टेंट टर्म थी ये।
कितना कब वाटर लेवल होना चाहिए, कब ये कितना क्रॉप को अफेक्ट कर सकता है, यह हमने सारा डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। वाटर लॉगिंग को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या क्या करते हैं, एवरेज इंटेंसिटी ऑफ Irrigation को चालीस और साठ परसेंट के बीच में ही रखना, इससे ज़्यादा नहीं रख सकते हैं। अगर वो करेंगे तो उससे वाटर लॉगिंग काज हो सकती है। रिक्लेमेशन ऑफ सैलेंट लैंड, ये भी हमने डिस्कस किया था डिटेल में। लीचिंग क्या होता है, ये भी हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो इन पॉइंट से अच्छा फोकस रखना आप। उसके बाद है कैनाल हेडवर्क या डाइवर्जन वर्क, इनको हम स्टोरेज हेडवर्क्स भी कहते हैं। टाइप्स ऑफ कैनाल हेडवर्क्स हमारे पास temporary, permanent, weir, barrage, dam, ये सारा हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। इनका मैंने डिफरेंस आपको क्लियरली समझाया हुआ था वहाँ पे। इस चीज़ पे भी अच्छे से फोकस रखना, इधर से भी क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। नेक्स्ट इसमें कंपोनेंट्स ऑफ हेडवर्क, ये इंपॉर्टेंट है, ये हमने सारा डिस्कस किया हुआ है। Weir, barrage, scouring sluices, divide wall, silt excluder, ये सारा हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। वियर क्या होता है, बैरेज क्या होता है, डिफरेंस हमने इनका सारा देखा था। डिवाइड वॉल क्या होता है, ये हमने सारा देखा है। स्कोरिंग स्लाइसिस क्या होती है, ये भी हमने सारा डिटेल में पढ़ा हुआ है। तो यहाँ पे अभी हम मैं आपको डिटेल में नहीं बता सकता हूँ, मैं सिर्फ यहाँ पे बता सकता हूँ कि इन पॉइंट्स पे अच्छे से फोकस रखना, इनको अच्छे से देखना आप। बाद इसमें जाता है सिल्ट एक्सक्लूडर का क्या फंक्शन था, सिल्ट इजेक्टर का क्या फंक्शन था, ये सारा हमने पढ़ा हुआ है। सिल्ट एक्सक्लूडर का मतलब होता था कि which prevent the entry of silt into the canal, और सिल्ट इजेक्टर का मतलब होता है जो ऑलरेडी सिल्ट एंटर हो, हो चुकी है उसको बाहर निकालना कैनाल से। फिर उसके बाद नेक्स्ट कैनाल आता है, ये भी हमने पढ़ा हुआ है। कैनाल में क्लासिफिकेशन अलग अलग हमने क्लासिफिकेशन पढ़ी थी कैनाल्स की। Irrigation कैनाल की एग्जांपल हमने इंदिरा गांधी कैनाल थी, वेस्टर्न यमुना कैनाल वगैरह, भाखड़ा कैनाल वगैरह। पावर जनरेशन के लिए नंगल नंगल हाइडल कैनाल, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर उसके बाद हमने मेजर डिस्ट्रीब्यूटरीज का discharge, minor distributaries, side slopes वगैरह, ये हमने सारे डिस्कस किए हैं। उसमें जो क्रॉस सेक्शन थे कैनाल के, fully cutting, fully filling, partially cutting, partially filling, उसमें जो मेन कंपोनेंट्स थे वो हमने सारे किस वक्त किसकी स्टैंडर्ड वैल्यूज़ क्या है वो सारा हमने डिस्कस किया हुआ। कैनाल लाइनिंग क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की कैनाल लाइनिंग, वो भी हमने सारे डिस्कस की हुई है। तो इन पे भी अच्छे से आप फोकस रखना। नेक्स्ट वही यहाँ पे दिखा रहा है लाइम कंक्रीट लाइनिंग कौन कब यूज़ होती है, सीमेंट कंक्रीट लाइनिंग कौन कब यूज़ होती है, शॉर्ट लाइनिंग, ये सारा हमने देखा हुआ है। फिर लास्ट ट्यूबवेल Irrigation, ये अभी हमने रिसेंटली जो दो लेक्चर्स मैंने लास्ट दो अपलोड किए वो सारे ट्यूबवेल Irrigation के बारे में ही है। Zone of aeration, zone of saturation सारा हमने डिस्कस किया, पोरोसिटी वगैरह सारा हमने डिस्कस किया। परमिएबिलिटी, ट्रांसमिसिबिलिटी, ये भी मैंने आपको डिटेल से समझाया। उसके बाद जोन ऑफ अंडरग्राउंडेड वाटर, इसमें जोन ऑफ रॉक फ्लोवेज और जोन ऑफ रॉक फ्रैक्चर, ये भी मैंने आपको जो है लास्ट लेक्चर में जो हमने अपलोड किया वो इसी के बारे में था। जिसमें जाता है एक्वीफर, ये भी हमारे पास हमने डिटेल में ये टर्म सारी मैंने आपको क्लियर करवाई। एक्वीफर, एक्विक्लूड, एक्वीफ्यूग, सारा स्पेसिफिक यील्ड, स्पेसिफिक रिटेंशन, ये हमने सारा पढ़ा यहाँ पे। डिस्चार्ज ओपन वेल का कहाँ से लेकर कहाँ तक वेरी करता है, टू से टेन हेक्टेयर। ट्यूबवेल्स का कहाँ से लेकर कहाँ तक वेरी करता है, ये हमने सारा। एफिशिएंसी जो है सरफेस Irrigation की फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी परसेंट तक और जो अंडरग्राउंड वाटर की एटी से लेकर नाइन्टी परसेंट तक, ये भी हमने डिटेल में पढ़ा। ट्यूबवेल्स क्या होते हैं, कितने टाइप्स के ट्यूबवेल्स हमारे पास आते हैं, shallow tubewells, deep tubewells, फिर स्टैंडर्ड टाइप ट्यूबवेल सारा हमने पढ़ा। रेडियल टाइप ट्यूबवेल, ये cavity tubewell, slotted type tubewell, सारा हमने डिटेल से पढ़ा। फिर अनकन्फाइंड एक्वाफायर, कन्फाइंड एक्वाफायर, इनका डिस्चार्ज निकालने का फॉर्मूला क्या है वो भी हमने डिटेल से देखा। तो इन पॉइंट्स पे भी आप अच्छे से फोकस रखना। नेक्स्ट वही कन्फाइंड एक्वाफायर, इसका डिस्चार्ज निकालने का फॉर्मूला क्या है ये भी अच्छे से देखना। मेथड्स ऑफ बोरिंग ट्यूबवेल्स जो लास्ट लेक्चर मैंने अपलोड किया उसमें हमने यही डिस्कस किया। परक्यूशन बोरिंग कौन कब यूज होता है, किस टाइप की सॉइल के लिए ये सूटेबल है। फिर उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं वॉश बोरिंग कब सूटेबल है, ये भी हमने देखा। रोटेरी बोरिंग मेथड कब सूटेबल है, रिवर्स रोटेरी बोरिंग मेथड कब सूटेबल है, सारा हमने डिटेल से डिस्कस किया। वेल डेवलपमेंट क्या होता है, वेल श्राउडिंग वगैरह, ये हमने सारा देखा।
Centrifugal pump, centrifugal pump को हम मोनोब्लॉक भी कहते हैं। It can lift water up to six से लेकर एट मीटर तक, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। अगर छः से लेकर आठ मीटर आठ मीटर डेप्थ होगी वाटर की तो सेंट्रीफ्यूगल पंप्स उसको आराम से लिफ्ट कर सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा डेप्थ एक्सीड हो जाएगी तो तब हमें सेंट्रीफ्यूगल पंप्स को किसी और पंप्स के साथ रिप्लेस करना पड़ेगा। Bore hole pump, bore hole pump का मतलब होता है कि हाँ देखो यहीं पे इसने लिखा है कि बोर होल पंप जब हमारे पास डेप्थ एट मीटर से ज़्यादा एक्सीड हो जाएगी तब हम बोर होल पंप्स का यूज़ करते हैं वाटर को लिफ्ट करने के लिए। फिर bore hole pumps further classified है टू कैटेगरीज में, सब सबमर्सिबल पंप और टर्बाइन पंप। डैम, डैम भी हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ, इसकी क्लासिफिकेशन डिफरेंट डिफरेंट बेस्ड पे वो सारा हमने देखा। Storage dam, diversion dam, detention dam, इनकी एग्जांपल्स मैंने आपको हर डैम की एक एग्जांपल दी हुई है। बेस्ड ऑन हाइड्रोलिक डिजाइन, फिर ओवरफ्लो, नॉन ओवरफ्लो डैम, ये भी हमने देखा है। Based on material, rigid, non rigid वगैरह सारा हमने देखा है। Causes of failure of earthen dam, ये इंपॉर्टेंट है, ये हमने शायद लेक्चर में डिस्कस नहीं किया था, लेकिन यहाँ पे आपको मैं बता रहा हूँ कि जब भी डैम फेल होता है उसको जनरली तीन कॉजेज होते हैं फेल होने के। फर्स्ट इसमें जाता है हाइड्रोलिक फेलियर, वाटर की वजह से उसमें फेलियर आ गया कि जितनी उस जितना हमने उसको डिजाइन किया था लेकिन <clears throat> डिस्चार्ज उसके पीछे जो है पानी ज़्यादा स्टोर हो गया और उसने अपने साथ उसको आउटफ्लैंक कर दिया। या तो फिर सीपेज फेलियर, सीपेज की वजह से जो थर्टी परसेंट फेलियर जो होता है सीपेज फेलियर की वजह से होता है डैम में अगर हम देखेंगे। और स्ट्रक्चरल फेलियर भी थर्टी परसेंट फेलियर अगर हम देखेंगे डैम में स्ट्रक्चरल फेलियर की वजह से होता है। स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी नहीं रह सकी उसकी वजह से भी फेलियर आ सकता है डैम में। ये तीन मेन कॉजेज हैं that can cause failure of earthen dam, specially हम अर्थन डैम की बात कर रहे हैं। टॉप विड्थ अर्थन डैम की कितनी थी ये हमने सारे मैंने आपको प्रैक्टिकल जो भी थे उसके प्रैक्टिकल प्रोफाइल में मैंने आपको सारी बता दी थी। ग्रेविटी डैम फिर हमने ये भी हमने डिस्कस किया था, कितनी टाइप्स ऑफ फोर्सेज हमारे पास ग्रेविटी डैम पे एक्ट करती है वो भी हमने डिस्कस किया था। कितने टाइप्स ऑफ हमारे पास ग्रेविटी डैम है, rubble masonry dam, concrete dam, RCC dam, ये हमने सारा डिटेल से पढ़ा और हर डैम की मैंने आपको एक एग्जाम्पल दी हुई है। मैं जाता है कौन कौन सी फोर्सेज डैम पे एक्ट करती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, it's very important from examination point of view से अगर मैं बताऊँ आपको। वाटर प्रेशर होता है ये मैंने आपको बताया है, वेट ऑफ डैम हम कैसे निकालते हैं, अपलिफ्ट प्रेशर कैसे निकालते हैं, वेव प्रेशर कैसे निकालते हैं, सिल्ट प्रेशर कैसे निकालते हैं, ये मैंने आपको सारा वहाँ पे दिखाया हुआ है जो हमने लेक्चर्स में डिस्कस किए हैं, ये सारी चीज़ें डिस्कस की हुई लेक्चर्स में। आइस प्रेशर क्या होता है, विंड प्रेशर क्या होता है, अर्थक्वेक प्रेशर क्या होता है, ये सारा हमने डिटेल से डिस्कस किया हुआ है। Stability condition most important point from examination point of view से। चार स्टेबिलिटी कंडीशन होनी थी हमारे पास, ओवरटर्निंग थी, स्लाइडिंग थी, क्रशिंग थी और टेंशन थी। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें ये टेंशन वाला है कि फॉर नो टेंशन कि हमारे पास जो रिजल्टेंट जो है वो मिडल थर्ड पे एक्ट करना चाहिए और इसको हम मिडल थर्ड रूल भी कहते हैं, ये इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है। This this rule is also known as middle third rule. हमारी इसेंट्रिसिटी जो होनी चाहिए वो लेस देन बी बाई सिक्स होनी चाहिए। तो this is important from examination point of view से। नेक्स्ट एलिमेंट्री प्रोफाइल क्या थी ग्रेविटी डैम की, प्रैक्टिकल प्रोफाइल क्या थी ग्रेविटी डैम की, वो मैंने आपको दोनों डिटेल से डिस्कस करवाई है। प्रैक्टिकल प्रोफाइल ज़्यादा प्रेफरेंस इसको दिया जाता है, एलिमेंट्री प्रोफाइल जो एक इमेजिनरी चीज़ है। उसके बाद हाइट हम कैसे निकालते थे डैम की, विड्थ फ्री बोर्ड हम कितना रखते हैं, ये सारा हमने डिटेल से पढ़ा हुआ था कि जब हमारे पास हाइट इससे ज़्यादा एक्सीड होगी फिर हमें अपस्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम स्लोप को इंक्रीज करना पड़ता था। तो वो हमने सारा यही वही थ्योरी यहाँ पे मैंने ये लिखी हुई है। इसमें जाता है लास्ट स्पिलवे। स्पिलवे कितनी टाइप्स की होती है ये भी हमने देखा था। कोई भी हम स्ट्रक्चर जो कंस्ट्रक्ट करते हैं सरप्लस वाटर को बाहर निकालने के लिए उसको हम स्पिलवे कहते हैं। तो ये हमने सारी टाइप्स की स्पिलवे जो डिटेल से पढ़ी थी। स्ट्रेट ड्रॉप स्पिलवे था, ऑगी स्पिलवे था, side channel spillway, open channel spillway, tunnel spillway, shaft spillway या साइफन स्पिलवे, ये हमने सारा डिटेल से देखा हुआ था। एनर्जी डिसिपेटर्स ये भी हमने लास्ट टॉपिक जो डैम में पढ़ा था <clears throat> वो भी हमने देखा था। फिर इसको हम दो तरीकों से कर सकते थे, बाय हाइड्रोलिक जंप या बाय प्रोवाइडिंग बॉकेट टाइप एनर्जी डेसिपेटर। फिर कुछ इंपॉर्टेंट रिलेशन जो मैंने लास्ट यहाँ पे लिखे हुए हैं, <clears throat> अब देखो ये हमारे पास ये है कि ये कमांडेड एरिया वगैरह अगर हमने निकालना होगा तो यहाँ पे हम ए इज इक्वल टू क्या इंटू डी। अब ए यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, कमांडेड एरिया को रिप्रेजेंट कर रहा है, क्या डिस्चार्ज को रिप्रेजेंट कर रहा है और डी ड्यूटी को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर इस किसी एक चीज़ को निकालना होगा तो हम इस रिलेशन से यूज़ करके हम इसको निकाल सकते हैं। यहाँ तो कभी कभी डिस्चार्ज निकालने का एक और फॉर्मूला हमारे पास है वॉल्यूम अपॉन कोर पीरियड। अगर हमारे पास वॉल्यूम दिया है, कोर पीरियड दिया होगा तो यहाँ से भी हम डिस्चार्ज को निकाल सकते हैं। डिज़ाइन डिस्चार्ज अगर निकालना होगा बाई चांस कभी पूछ लिया है, वैसे सिलेबस में नहीं है ये, total discharge upon time factor करके यहाँ से आप इसका डिज़ाइन डिस्चार्ज निकाल सकते हो। फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी ऑफ Irrigation ये इंपॉर्टेंट है कि हमारे पास जितना डेप्थ ऑफ Irrigation वाटर होगा divided by consumptive use of water, तो यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, फ्रीक्वेंसी ऑफ Irrigation निकाल सकते हैं। तो ये था हमारे पास जो मैंने आपको 30% सिलेबस का प्रॉमिस किया था Irrigation का, वो है इसमें। तो मैंने आपको इसमें जो मेन मेन पॉइंट्स बताए उन पॉइंट्स पे आप अच्छा से फोकस रखना। आई एम श्योर कि अगर इन, इन ही पॉइंट्स को अच्छे से रिवाइज करके जाओगे तो you will definitely crack the exam. तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मेरी वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। So thank you so much and keep supporting me.
Thanks for watching Unique Engineering Tips. अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। और प्रीवियस वीडियोस जितनी मैंने अपलोड की है उनकी जो पीडीएफ्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं, तो आप वहां से उनको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.